Hi friends, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ आलू की ताहिरी बनाने की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। बहुत ही मज़े के चावल बनते हैं। आप इनको नमकीन चावल कह सकते हैं, नमकीन पुलाव कह सकते हैं, ताहिरी कह सकते हैं। ये वन पॉट मील है। आप आपका दिल कुछ बनाने का नहीं कर रहा है तो आप ये फटाफट से बना सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है प्रेशर कुकर। प्रेशर कुकर में बनाएँगे तो और ज़्यादा जल्दी बनेगी। तो यहाँ पर प्रेशर कुकर में मैंने एक सर्विंग स्पून ऑयल ऐड कर लिया है और ऑयल लिया है सरसों का, तो इसको अच्छी तरीके से गर्म करेंगे। यहाँ पे कुछ साबुत मैंने गरम मसाले लिए हैं, जिसमें लौंग है तीन चार, काली मिर्च है छः सात दाने, दो एक तेज़पात का पत्ता है जिसको मैंने दो टुकड़े करके डाले हैं, एक छोटे चम्मच जीरा है। इनको चटकने देंगे थोड़ा सा और इसके बाद इसमें एक प्याज ऐड कर लेंगे। इस प्याज को हल्का सा गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। प्याज यहाँ पे देखिए हो गई है ब्राउन। अब इसके बाद इसमें जाएगा एक छोटी चम्मच भर के लहसुन और अदरक की पेस्ट। एक से डेढ़ मिनट आप इस लहसुन अदरक की पेस्ट को भी अच्छी तरीके से चला के भून लें। इसके बाद मैं यहाँ पे टमाटर ऐड कर रही हूँ। एक मीडियम साइज़ का टमाटर मैंने बारीक से चॉप कर लिया है और ये ऐड कर देंगे। टमाटर को भी एक बार अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे चलाते हुए। टमाटरों के साथ ही मैं यहाँ पे आलू ऐड कर रही हूँ। मैंने लिए दो मीडियम साइज़ के आलू, जिसको मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। आलू को मैंने पानी में रखा हुआ था जिससे काले ना पड़े, तो पानी से निकाल के आलू मैं डायरेक्ट इसके अंदर ऐड कर रही हूँ। अब आलूओं को और टमाटरों को एक साथ चलाते हुए पकाएँगे। जब तक टमाटर सॉफ्ट नहीं होते तब तक हम इसको पका लेंगे। साथ में दो साबुत हरी मिर्च डाल रही हूँ। आप चाहें तो काट करके भी डाल सकते हैं। काट के डालने से थोड़ा सा तीखा हो सकता है। अगर तीखा पसंद है तो काट के डाल लें। इसके बाद इसमें मसाले ऐड कर रही हूँ। एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर, एक छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर ऐड कर लेंगे और नमक डालेंगे इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो एक बार मिक्स कर देते हैं चला करके। इसके बाद मैंने इसमें नमक ऐड किया है, तो वन एंड हाफ टी स्पून मैंने यहाँ पे नमक ऐड किया है। आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसको भी मिक्स कर लेना है। एक से डेढ़ मिनट इसको चलाते हुए भून लेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक डेढ़ मिनट के लिए इसको चलाते हुए भून लिया है। मसाले भी अच्छे से पक चुके हैं, टमाटर सॉफ्ट हो चुके हैं। तो बस अब इसमें अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद चावल ऐड कर देंगे। चावल लिए हैं मैंने यहाँ पे डेढ़ गिलास डेढ़ गिलास चावल को मैंने भिगो के रखा हुआ था, धो करके और भिगो के रखा हुआ था। तो इसको अच्छी तरीके से कर लेंगे मिक्स। मिक्स करने के बाद इसमें ऐड कर देंगे पानी। तो जितने चावल हैं उसका डेढ़ गुना पानी ऐड करेंगे, क्योंकि चावलों को ऑलरेडी सोक करके भी रखा है मैंने और हम प्रेशर कुकर में बना रहे हैं तो जल्दी भी बनते हैं, तो इसलिए इसमें पानी थोड़ा कम जाता है खुले पतीले के बजाय। तो खुले पतीले में अगर बना रहे हैं तो चावलों को जस्ट डबल पानी ऐड कर दें। प्रेशर कुकर में बना रहे हैं तो यहाँ पे डेढ़ गुना पानी ऐड करना है चावलों का। तो यहाँ पे डेढ़ गुना पानी ऐड कर दिया है मैंने चावलों का और इसको अच्छी तरीके से कर देंगे मिक्स। यहाँ पे आप नमक वगैरह टेस्ट कर सकते हैं, कम लगता है तो थोड़ा सा डाल सकते हैं। और बस इसको मिक्स करके प्रेशर कुकर का ढक्कन बंद करके इसमें मीडियम हाई फ्लेम पे दो विसल लगाएँगे। दो विसल लगाने के बाद प्रेशर कुकर को बिल्कुल अच्छी तरीके से ठंडा होने देंगे। उसके बाद इसे ओपन कर लेंगे। तो ये देखिए हमारा मसाला पुलाव कह सकते हैं, तहरी कह सकते हैं, बहुत ही डिलीशियस सी तहरी बन के रेडी है। आप इसे गर्मा गर्म रायते के साथ, कचूमर के साथ या फिर आप इसे अचार के साथ भी सर्व कर सकते हैं या इसे खाने के लिए आपको वैसे किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। ये बहुत ही मसालेदार चटपटी सी तहरी होती है। आप इस रेसिपी को इस तरीके से बनाएं। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। And thanks for watching this video.